राजस्थान प्रदेश में नौवीं व ग्यारहवीं की वार्षिक परीक्षाओं का आयोजन शुरू हो चुका है। परीक्षाएं सभी जिलों में संचालित हो रही है। आज की इस वीडियो में बात करेंगे कक्षा ग्यारह के हिंदी अनिवार्य के पेपर के बारे में कि कक्षा ग्यारह के कई जिलों में हिंदी अनिवार्य का पेपर अभी होना बाकी है। तो हिंदी अनिवार्य का पेपर किस प्रकार आएगा आपके ज़िले में और कैसे कैसे महत्वपूर्ण प्रश्न आपको पूछे जाएंगे, क्या एग्जाम का पैटर्न रह सकता है, इसके बारे में आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हिंदी कंपलसरी के बारे में क्लास ट्वेल्थ के लिए। तो आज की इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए विथ सॉल्यूशन के साथ। आज की इस वीडियो में हिंदी अनिवार्य के पेपर को सॉल्व करवाएं, वीडियो में एंड तक बने रहे। उससे पहले आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आगामी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुंचती रहे। कि वार्षिक परीक्षाओं का आयोजन है वो अस्सी मार्क्स का होगा और बीस नंबर आपको आंतरिक वेटेज के आधार पर, आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर दिए जाएंगे। टाइमिंग पर ध्यान नहीं देना, टाइमिंग आपका दो घंटा और पैंतालीस मिनट का टाइमिंग है और अस्सी नंबर का पेपर होगा कक्षा ग्यारह के हिंदी अनिवार्य का। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। जो सामान्य निर्देश है वो आपको पढ़ लेने, जैसे कि परीक्षार्थी सर्वप्रथम अपने रोल नंबर जरूर लिखे, नामांक, सभी प्रश्न अनिवार्य है करना, प्रत्येक प्रश्न उत्तर पुस्तिका में लिखना है। प्रश्नों में आंतरिक खंड और अथवा वाले प्रश्न है वो एक साथ करने, प्रश्नों का उत्तर लिखते समय पूर्व प्रश्न क्रमांक अवश्य लगाना है आपको। ये नॉर्मल बात है, ये आपको ध्यान रखनी है। इसमें अपठित बोध है, अपठित वाला ये सोलह अंक का आएगा। रचनात्मक व्यवहारिक लेखन है बीस नंबर की है और जो पाठ्य पुस्तक आरोप भाग वन है वो बत्तीस नंबर और वितान भाग फर्स्ट है वो बारह नंबर का। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। सब सबसे पहले खंड अ आएगा जो कि आठ अंक का होगा और आठ अंक की में आपको एक निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर उत्तर देना है। एक आपको बड़ा सा गद्यांश पूछा जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं, प्राचीन काल में भारतीय नारियों का स्वरूप आदरणीय था, यानी कि प्राचीन काल में नारियों का स्वरूप किस प्रकार था उसके बारे में एक आपको गद्यांश पूछा गया है। तो शीर्षक तो डायरेक्टली यही हो जाएगा, जैसे ही पढ़ेंगे तो पता चल जाएगा इसका शीर्षक। जिसमें पहला प्रश्न यहाँ पर पूछा है कि प्राचीन काल में भारतीय नारियों का स्वरूप था आदरणीय, आदरणीय, दहनीय, चिंतनीय या उपयुक्त सभी, तो सबको पता है, हमने पहली लाइन में पढ़ा है आदरणीय था, तो इसका आंसर अ राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय नारी की स्थिति का नकारात्मक परिवर्तन आया था, तो आप इसको पढ़ेंगे तो सही से आपको पता लग जाएगा। नारी जीवन का पूर्व काल माना जाता है, किसको नारी जीवन का पूर्व काल माना जाता है? समान अधिकारों की परंपराओं का मानने वाला समय था, कौन सा समय था? प्राचीन काल था, मध्यकाल था, मुगल काल था या आधुनिक काल था? पैसेज को पढ़ेंगे तो पता चल जाएगा। उसके बाद वन लाइनर क्वेश्चंस पूछे गए हिंदी में, तो ये भी आप बता सकते हैं, आप आसानी से इस पैसेज से बता सकते हैं। और लास्ट आपको एक आठवां प्रश्न पूछा गया है, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक देना है, तो शीर्षक वही नारी का स्वरूप हो जाएगा, उस तरीके से ये शीर्षक हो जाएगा। फिर दूसरा जो प्रश्न पूछा गया है ये आपके पद्यांश पूछा गया है, उसी तरह गद्यांश की तरह तरह ये भी पद्यांश है, यानी निम्नलिखित गद्यांश पद्यांश को पढ़कर उत्तर देना है आपको।
पद्यांश पूछा गया है, तो इस पद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ना है, सरल भाषा में कन्वर्ट करना है और इस प्रकार से इसके प्रश्नों के आंसर देने हैं। देख सकते हैं यहाँ पर चार प्रश्न मल्टीपल चॉइस ऑब्जेक्टिव अबसद वाले प्रश्न पूछे गए हैं। कवि ने धरती का असली स्वामी किसे बताया है, तो इस पैसेज को पढ़कर आसानी से पता चल जाएगा कि किसको बताया है। अन्न का ढेर कब लग गया था, कविता की भाषा कौन सी थी, खड़ी बोली, अवधि, ब्रज, संस्कृत। बैलों के बैलों के कंधों पर किसान क्या रख रख देता था, तो इसके आधार पर बताना है। पद्यांश में वायु की क्या विशेषता बताई गई है, कविता में किस युग की अभिव्यक्ति हुई है, कविता में कवि में किसका गुणगान किया, कविता का आपको पूरा शीर्षक देना है, तो इस तरीके से ये हो जाएगा। फिर नेक्स्ट आपको एक निबंध पूछा गया, आठ नंबर का आएगा, आपके एक निबंध आएगा, यानी कि निबंध आएगा आपको आठ नंबर का निबंध पूछा गया है। यहाँ पर देख सकते हैं कन्या भ्रूण हत्या जघन्य अपराध है ये, और ये भी इम्पोर्टेंट है। और योग स्वास्थ्य की कुंजी, ये भी इम्पोर्टेंट है। जीवन में खेलों का महत्व, ये भी इम्पोर्टेंट है। और कोरोना वायरस महामारी आर्थिक और सामाजिक व राजनीतिक प्रभाव क्या पड़े थे, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। चारों निबंध इम्पोर्टेंट है, चारों में से दो निबंध आपके आ सकते हैं। उसके बाद चार नंबर प्रश्न पूछा गया है, ग्राम पंचायत निबड़ी कला के सचिव की ओर से जिला कलेक्टर नागौर को गर्मी के मौसम में पेयजल की समुचित व्यवस्था हेतु टैंकर भिजवाने के लिए कार्यालय पत्र लिखना है। यह आपको एक कार्यालय पत्र पूछा गया है। देखिए, ग्राम पंचायत निबड़ी कला सचिव की ओर से पत्र लिखना है जिला कलेक्टर नागौर को। जिला कलेक्टर नागौर को पत्र लिखना, नागौर के जिला कलेक्टर को पत्र लिखना, पंचायत ग्राम पंचायत निबड़ी कला के सचिव की ओर से कि गर्मी के मौसम में पेयजल की समुचित व्यवस्था हेतु टैंकर भिजवाने हेतु कार्यालय पत्र लिखना है। तो लिख सकते हैं आस, आसानी से। इसके अथवा में एक और पूछा गया है, हमें पूछा गया है कि जिला शिक्षा अधिकारी अधिकारी माध्यमिक पाली की ओर से सचिव माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर को राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय सोजत में बोर्ड परीक्षा केंद्र की स्वीकृति हेतु कार्यालय पत्र लिखना है। यानी कि जिला शिक्षा अधिकारी पाली की ओर से, पाली जिला शिक्षा अधिकारी की ओर से शिक्षा बोर्ड के सचिव राजस्थान अजमेर को एक पत्र लिखना है। राजकीय माध्यमिक विद्यालय सोजत सोजत में जो स्कूल है उस परीक्षा, उसे बोर्ड का परीक्षा केंद्र की स्वीकृति हेतु कार्यालय पत्र लिखना है, तो आप आसानी से लिख सकते हैं। इसके बाद आपको समाचार पत्र के लेखन के छः ककार है उनके नाम लिखने हैं। समाचार पत्र के जो छः ककार दिए गए उनके नाम लिखने, दो अंक का ये प्रश्न है। फिर कोरोना महामारी के कारण शिक्षा के बदलते स्वरूप पर एक फीचर देना है, तो आसानी से दो नंबर का यह फीचर दे सकते हैं। एक आदर्श प्रतिवेदन के गुण लिखने हैं, एक आदर्श जो प्रतिवेदन होता है उसके आपको गुण बताने हैं, तो दो अंक का है, आसानी से गुण आप बता सकते हैं उसके।
फिर जो आठवां प्रश्न यहाँ पर पूछा है कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर अपने शब्दों में आलेख लिखना है। दो नंबर का है, आलेख लिखने वाला क्वेश्चन आएगा आपके दो नंबर का। देखिए यहाँ पर दिए हुए किसी एक सब्जेक्ट पर लिखना है, बालक और उपेक्षित बचपन और निःशुल्क निःशुल्क कन्या शिक्षा के परिणाम क्या हुए और पंचायत स्तर पर कंप्यूटर की क्रांति। तो ये आपको तीनों में से किसी एक पर लिख सकते हैं। ये तीसरा भी इम्पोर्टेंट है, ये आ सकता है, तो आप किसी पर भी आलेख दे सकते हैं एक। उसके बाद खंड ग आता है जो आपके पाठ्य पुस्तक पर आधारित है। इसमें पहला प्रश्न यहाँ पर पूछा है कि निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर निम्नांकित प्रश्नों के उत्तर देने। आठ नंबर का ये प्रश्न है। ये जो आपकी किताब से आया है, ये आप देख सकते हो पद्यांश मेरे तो गिरधर गोपाल मीरा के मीरा पद्यांश से आया है, मीरा के पद्यांश से आया है। तो इसमें से जो इस ध्यान को ध्यान से पढ़ना है और जो नीचे प्रश्न दिए गए कि मीरा ने अपने पति किसे माना है, तो आप सभी को बताएं श्री कृष्ण को माना है, गिरधर गोपाल को। मीरा ने लोक लज्जा किस प्रकार खो जाने का वर्णन करती है, इस तरीके से इसमें भी आंसर मिल जाएगा, आपको बता सकते हैं। मीरा ने प्रेम रूपी बेल को किससे छींचा है, मीरा किसे देखकर प्रसन्न और अप्रसन्न होती थी। तो ये भी दो दो अंक के सभी प्रश्न हैं, ये इंपॉर्टेंट है। इसके अथवा में भी एक और स्टैंजा दिया गया है, तो दोनों में से कोई एक कर सकते हैं, तो ये भी बढ़िया प्रश्न है। मतलब इस बार आपके सप्रसंग वाक्य तो नहीं आएगी, लेकिन ऐसा प्रश्न आएगा जिसमें आपको पद्यांश दिया है, पद्यांश से उत्तर है, से प्रश्नों के उत्तर छांट कर लिखने हैं तो लिख सकते हैं। इसके बाद दसवां प्रश्न यहाँ पर पूछा है कि निम्नलिखित में से किसी एक पद्यांश का भाव सौंदर्य एवं भाव शिल्प स्पष्ट करना है। चार नंबर का ये प्रश्न है। मतलब आपको एक पद्यांश दिया है, इसका पूरा का पूरा भाव सौंदर्य स्पष्ट करना, वही व्याख्या टाइप इसका करना है। मतलब सप्रसंग व्याख्या नहीं करनी है, इसका पूरा आपको ट्रांसलेट करना है, हिंदी ट्रांसलेट सरल भाषा में इसको ट्रांसलेट करना है। हम तो एक हम तो एक एक करी जाना, दोहू कहे तिन ही को दो जग जिन नाहिनी पहचाना। एक पवन एक ही पानी एक ज्योति समाना, एक खा गड़े सब बाड़े कहे कोहरा साना। अथवा में इसमें दिया कि आज पानी गिर रहा है, बहुत गिर रहा है, रात भर गिरता रहा, प्राण मन गिर रहा है, बहुत पानी गिर रहा है, एक नज़र से तीर रहा है, से दूर है, घर की मुझसे दूर है जो घर खुशी का पूरा है जो। तो इस तरीके से एक कविता और एक यहाँ पर दिया गया पद्यांश, दोनों पद्यांश का आप अथवा में है एक किसी एक का आपको भाव सौंदर्य स्पष्ट करना है। फिर आपके किताब वाले प्रश्न आ जाते हैं। वाले प्रश्न है कि वे आंखें कविता में किसान की पीड़ा के लिए उन्हें क्यों जिम्मेदार बताया। तो वे आंखें जो कविता है आपके, उसके बारे में आप बता सकते हैं कि उसमें किसान की पीड़ा के लिए जिम्मेदार किसे बताया गया है।
ये, ये मतलब ये चार चार नंबर, यहाँ पर चार प्रश्न है, दो दो नंबर वाले, टोटल आठ नंबर का ये प्रश्न आपके आने वाले स्टंजा। तो इसके अथवा में भी एक आपको पैराग्राफ दिया गया, इसके अथवा में भी आपको एक गद्यांश दिया है, इसको भी ध्यान से पढ़ना है। और इसके नीचे चार प्रश्न दिए गए दो दो नंबर वाले, इसको भी आपको पढ़कर उत्तर देना है। तो मतलब सिंपल है, दो अथवा में आपको आएंगे तो दोनों में से किसी एक पर आपको लिखना है, तो कोई एक करना है, आसानी से कर सकते हैं। उसके बाद चौदहवां क्वेश्चन है, पांच प्रश्न दिए, इसमें से कोई चार प्रश्न करने हैं, प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होने वाला है। यहाँ पर वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मियाँ नसीरुद्दीन को नानबाइयों का मसीहा क्यों कहा जाता था? तो इस तरीके से इसका आंसर होगा कि मियाँ नसीरुद्दीन को नानबाइयों का मसीहा कहा गया है क्योंकि वे साधारण नानबाई नहीं थे, वे खानदानी नानबाई थे। क्यों अन्य नानबाई रोटी केवल पकाते पकाते हैं, पर मियाँ नसीरुद्दीन है वो अपने पेशे को कला मानते, उसके पास छप्पन प्रकार की रोटियां बनाने का हुनर था। तो इस तरीके से इसका आंसर हो जाएगा। स्पीति के लोग जीवन यापन के लिए किन कठिनाइयों का सामना करते हैं? तो इस तरीके से इसका आंसर हो जाएगा। इस प्रश्न का आंसर होगा, स्पीति के लोग जीवन यापन के लिए सब प्रकार की कठिनाइयों का सामना करते हैं। स्पीति में साल के आठ नौ महीने बर्फ रहती है तथा ये क्षेत्र से संसार से कटा रहता है। से तीन चार महीने बसंत ऋतु आती है या ना हरियाली ना पेड़। इस तरीके से इसका आंसर हो जाएगा। कृषि विभाग वालों ने मामले को हॉर्टिकल्चर विभाग को सौंपने के पीछे क्या तर्क दिए थे? तो आप बता सकते हैं जामुन के पेड़ के अनुसार, चैप्टर के अनुसार इसका आंसर आप बता सकते हैं। नेहरू जी भारत के सभी किसानों से कौन सा प्रश्न बार बार पूछा करते थे, बार बार करते थे? तो प्रश्न को कौन सा करते थे? नेहरू जी भारत के सभी किसानों से भारत माता की जय के विषय के बारे में प्रश्न है वो बार बार किया करते थे, यानी कि भारत माता की जय, यानी कि भारत माता की जय के विषय पर प्रश्न किया करते थे। धनराय मोहन को अपनी प्रतिद्वंदी क्यों नहीं समझाता था, इसके बारे में आपको बताना है, तो आप बता सकते हैं। फिर खंड आपके ग आता है, तो इसमें आपको बड़े बड़े प्रश्न पूछे गए हैं। यहाँ पर देख सकते हैं निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं तीन का उत्तर लिखना है, चार दिए गए, प्रत्येक प्रश्न तीन अंक का है और टोटल पंद्रहवा प्रश्न नौ अंक का है। पहला प्रश्न पूछा है कि लेखक ने लता की गायक की किन किन विशेषताओं को उजागर किया है, वितान है, वहां से पूछा गया है ये आपके, तो ये आपको बताना है लता मंगेशकर के बारे में। राजस्थान में कुई, राजस्थान में कुई किसे कहते हैं? नेक्स्ट है कि राजस्थान में कुई किसे कहते हैं, इनमें एक कुई में क्या अंतर है, तो आपको बताना है कुई के बारे में। कला और भाषा के अंत संबंध पर आपकी क्या राय लिखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है। छह जारों के साथ गांव सम, छह जारों के साथ गांव समाज के व्यवहार में क्या अंतर आया है, समझाना है पूरा। उसके बाद निम्नलिखित में से निबंधात्मक प्रश्न करना है, तीन अंक का निबंधात्मक प्रश्न है।
पहला प्रश्न है कि संगीत के क्षेत्र में लता की स्थान निर्धारित कीजिए। लता मंगेशकर के बारे में संगीत के उसमें क्या योगदान था उसके बारे में आपको बताना है। अथवा में प्रश्न है कि राजस्थान में कुई निर्माण की प्रक्रिया को विस्तार पूर्वक लिखना है। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। दोनों में से कोई एक प्रश्न कर सकते हैं। तीन नंबर का प्रश्न है, वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न आपकी किताब से मैंने आपको सब बता दिए, तो आप इस प्रकार से इन सभी प्रश्नों को आप आसानी से तैयार कर सकते हैं। अभी तक जिस जिले में हिंदी अनिवार्य का पेपर नहीं हुआ है कक्षा ग्यारह के, तो आप एक बार इस प्रश्न पत्र को देखकर जरूर आए, जरूर जाए। सभी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, इसमें से ही बहुत सारे प्रश्न आ सकते हैं आपके, तो एक बार इस प्रश्न पत्र को देखकर जाए। इस प्रश्न पत्र का पीडीएफ मैं अपने Telegram Channel पर डाल दूंगा, वहां से इस प्रश्न पत्र का पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं आसानी से। तो एक बार इस प्रश्न पत्र को देख कर जाए। और पैटर्न आपका यही रहने वाला है एग्जाम का, इस तरह पैटर्न आपका यही रहने वाला है एग्जाम का। एक बार इस प्रश्न पत्र को देख कर जाए। अगर वीडियो पसंद आए लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। ऐसे सारे नॉलेजेबल वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आगे भी आपको इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो प्राप्त होती रहेगी। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।